नमस्कार दोस्तों, exam preparation में मैं प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ। UPPCS pre exam 2024 के लिए हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज़ सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें GEOGRAPHY के क्वेश्चन को मैं आगे कंटिन्यू करने वाली हूँ। सभी subject लगभग मैं स्टार्ट कर दी हूँ, जिससे आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एग्जाम से पहले कंप्लीट हो जाए और साथ में ही top thousand most important question की सीरीज़ कल से स्टार्ट हो जाएगी। तो आप इन क्वेश्चंस को ध्यान से देखिए, पूरा वीडियो ज़रूर कीजिए और आपका क्या स्कोर रहता है वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कुछ बच्चे न्यू हैं इस चैनल पर तो बता दूं, ये क्लास डेली रात को नौ बजे आती है। इसके साथ साथ जीएस की कंप्लीट क्लास आप देख सकते हो दोपहर एक बजे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 75 क्वेश्चंस हम लोगों ने सॉल्व कर लिए थे, आज आगे के प्रश्नों को देखेंगे। तो सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय नदी का युग्म भ्रंश घाटी से होकर के बहता है? ए है सरयू और गंडक, बी है कावेरी और गोदावरी, सी है नर्मदा और तापी और डी है गंगा और कोसी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नर्मदा और तापी। ये दोनों नदियां भ्रंश घाटी में बहती हैं, अर्थात रिफ्ट वैली में बहती हैं और अपना जल अरब सागर में गिराती हैं। बाकी सारी आप नदियां देखेंगे, प्रायद्वीपीय नदियां मुख्य रूप से अपना जल किधर गिराती हैं, जो कि बंगाल की खाड़ी है, मतलब पूर्व की तरफ प्रवाहित होती हैं। नर्मदा और तापी को आपको याद रखना है, पश्चिम की तरफ प्रवाहित होने वाली नदियां हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रामसर स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं है? ए है सूर सरोवर, बी है समसपुर पक्षी अभ्यारण्य, सी है सुरिनसर मानसर झीलें और डी है सरसई नावर झीलें। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सुरिनसर मानसर झीलें। अगले प्रश्न में सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ नदी घाटी परियोजना है, दूसरा वो किस नदी पर स्थित है ये दिया गया है। तो नदी घाटी परियोजना में रिहंद परियोजना है, नागार्जुन सागर परियोजना है, पोचमपाद परियोजना और माता टीला परियोजना। अब ये नदियां देखिए कौन कौन सी हैं, गोदावरी, बेतवा, रिहंद और कृष्णा। और सही उत्तर इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग देना है। तो अगर आपको एक भी परियोजना याद है तो उसे मैच करने की कोशिश कीजिए। सबसे पहले रिहंद परियोजना आपको पता है रिहंद नदी पर है। एक ऑप्शन हो जाएगा थर्ड, जो कि ये तीनों में दिया गया है। इसके बाद देखिए नागार्जुन सागर परियोजना है कृष्णा नदी पर, तो ऑप्शन बी का हो जाएगा फोर और बी का फोर कहाँ दिया गया, ऑप्शन डी में। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन डी। बाकी देख लेते हैं। देखिए पोचमपाद परियोजना है गोदावरी नदी पर, माता टीला परियोजना है बेतवा नदी पर। Three four one two is the right answer. Seventy ninth question है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? पहले ऐतिहासिक स्थल दिए गए हैं और दूसरी तरफ उनके राज्य दिए गए हैं। तो बोधगया बिहार में, बी है सारनाथ उत्तर प्रदेश में, सी है अजंता मध्य प्रदेश में और डी है सोमनाथ गुजरात में दिया गया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, अजंता मध्य प्रदेश में दिया गया, जबकि यह महाराष्ट्र में स्थित है। अगला प्रश्न है, रूस का कुजबास प्रदेश प्रसिद्ध है किसके लिए? ए है लौह अयस्क के लिए, बी है तांबा के लिए, सी है कोयला के लिए और ऑप्शन डी दिया गया है सोना के लिए। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रूस का कुजबास प्रदेश कोयला के लिए प्रसिद्ध है। अगले प्रश्न में फिर से सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ मैंग्रोव स्थल है, दूसरी तरफ उनसे संबंधित राज्य दिए गए हैं। मैंग्रोव स्थल में करिंगा है, वेम्बनाड है, पुलीकट है और विक्रोली है। राज्य में महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश है। चलिए इसको मैच करते हैं और ये जो ऑप्शन दिए गए इनके अकॉर्डिंग इनका राइट आंसर बताना है। तो सबसे पहले देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा करिंगा है आंध्र प्रदेश में। ऑप्शन फोर, ए का फोर कहाँ है? दो ऑप्शन में दिया गया ए और डी में। इसके बाद अगला देखते हैं वेम्बनाड, और वेम्बनाड है केरल में। पुलीकट, पुलीकट को अब मैच करिए। इसके अलावा तो ये हो गया तमिलनाडु और विक्रोली है Maharashtra. Four three two one, A option right हो जाएगा। एट्टी सेकेंड क्वेश्चन है, विष्णु प्रयाग निम्नलिखित में से किन नदियों के संगम पर स्थित है? ए है धौली गंगा और गंगा, बी है धौली गंगा और अलकनंदा, सी है धौली गंगा और ऋषि गंगा, ऑप्शन डी है अलकनंदा और ऋषि गंगा। देखिए धौली गंगा और अलकनंदा मिलते हैं विष्णु प्रयाग में। पंच प्रयाग में आपको रिवर वाले चैप्टर में कंप्लीट करा चुकी हूँ, जिन्होंने भी नहीं देखी वो क्लास आप ज़रूर देखिए, वहाँ पर आपको ये कन्फ्यूज़न दूर हो जाएगी। इसके साथ साथ मैंने ट्रिक भी बताई है आपको याद करने की। एटी थर्ड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ संस्थान दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनकी अवस्थिति है। तो भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में दिया गया है, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है, केंद्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान संस्थान झांसी में दिया गया और राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र मेरठ में दिया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र गाजियाबाद में है, ना कि मेरठ में स्थित, इसलिए ऑप्शन डी राइट होगा। एट्टी फोर्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शहर दजला अर्थात टिग्रिस नदी के किनारे पर स्थित नहीं है? ए है मोसुल, बी है कुरकुक, सी है सामरा और डी है बगदाद। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, किरकुक नहीं है टिग्रिस नदी के तट पर। एट्टी फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे दक्षिणी पहाड़ी श्रृंखला है? ए है नीलगिरी पहाड़ी, बी है सिरुमाली पहाड़ी, सी है नल्ला मलाज पहाड़ी और डी है इलायची या फिर कार्डमम की पहाड़ी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इलायची या फिर कार्डमम की पहाड़ी सबसे दक्षिण में स्थित है और इसका विस्तार कन्याकुमारी तक है। एटी सिक्स क्वेश्चन है, फ्रांस के सहयोग से एक बृहद सौर ऊर्जा संयंत्र की स्थापना इनमें से किस जिले में की गई है? गोरखपुर, देवरिया, मिर्जापुर या वाराणसी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मिर्जापुर में।
एटी सेवेंथ क्वेश्चन है, निम्नलिखित महासागरीय धाराओं में से कौन सा एक हिंद महासागर से संबंधित है? ए है फ्लोरिडा धारा, बी है कनारी धारा, सी है अगलुहास धारा और डी है क्यूराइल धारा। देखिए ओशनिक करेंट्स दी गई हैं और इंडियन ओशन की पूछी गई है, हिंद महासागर की कौन सी है ये बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अगलुहास हिंद महासागर की है। एटी एट क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना, एक तरफ क्रांति दी गई, दूसरी तरफ उनका क्षेत्र दिया गया है। क्रांति में पीली क्रांति है, श्वेत क्रांति है, नीली क्रांति और हरित क्रांति है। क्षेत्र में दुग्ध उत्पादन है, खाद्यान्न उत्पादन है, तिलहन है और मछली उत्पादन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए पीली क्रांति तिलहन से रिलेटेड है, श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से, नीली क्रांति मछली उत्पादन से और हरित क्रांति खाद्यान्न उत्पादन से। इसका राइट आंसर हो जाएगा three one four two, option B right है। एटी नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य कहवा का सर्वाधिक उत्पादक है? ए है तमिलनाडु, बी है केरल, सी है महाराष्ट्र और डी है कर्नाटक। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कर्नाटक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जिले में नरौरा परमाणु विद्युत संयंत्र स्थापित किया गया है? आगरा, प्रयागराज, बुलंदशहर और मिर्जापुर। इसका राइट आंसर है option C Bulandshahr. Ninety first question है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर यांगजी नदी पर स्थित है? ए है नानचांग, दूसरा है वुहान, तीसरा नानजिंग दिया गया है और चौथा गुआंगझोउ दिया गया है। ये आपको ऑप्शन दिए गए, इनके अकॉर्डिंग बताना है, मतलब कोई दो ही होंगे ऑप्शन, क्योंकि दो ही दो करके दिए गए हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वुहान और नानजिंग, ये यांगतीजी नदी के तट पर स्थित है। नाइन्टी सेकेंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है? ए है नागटिब्बा श्रृंखला, बी है महाभारत श्रृंखला, सी है पीर पंजाल श्रृंखला और डी है जास्कर श्रृंखला। देखिए जम्मू कश्मीर की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला हो जाएगी ऑप्शन सी है Pir Panjal, option C right होगा। नाइन्टी थर्ड क्वेश्चन दिया गया, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ औद्योगिक प्रदेश दिए गए हैं, दूसरे उनके औद्योगिक केंद्र दिए गए हैं। इसमें मुंबई और पुणे दिया गया है, कोलकाता हुगली, सी है अहमदाबाद बड़ोदरा, डी है मद्रास कोयम्बटूर और बंगलुरु। औद्योगिक केंद्र में भद्रावली, कलोल, रिसड़ा और कुर्ला दिया गया है। इसका राइट हो जाएगा मुंबई पुणे का औद्योगिक केंद्र है कुर्ला में, कोलकाता और हुगली का है रिश्ना में, अहमदाबाद वडोदरा का औद्योगिक केंद्र है ये हो जाएगा कलोल, और मद्रास कोयम्बटूर और बेंगलुरु का भद्रावली। यहाँ पर ऑप्शन ए राइट हो जाएगा four three two one.
नाइन्टी फोर्थ क्वेश्चन में सूची एक को सूची दो से फिर से सुमेलित करना है। अब द्वीप दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनके देश दिए गए हैं। द्वीप में क्रीट है, सार्डिनिया है, कोर्सिका है और बेलेरिक है। देश में स्पेन है, फ्रांस है, ग्रीस है और इटली है। चलिए इनको मैच करते हैं। तो क्रीट हो जाएगा ग्रीस में, सार्डिनिया हो जाएगा इटली में, कॉर्सिका को याद रखिए इसका हो जाएगा फ्रांस और बेलेरिक हो जाएगा स्पेन में। तो थ्री फोर टू वन जिस ऑप्शन में दिया गया ऑप्शन बी राइट होगा। नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन है, एशिया में सर्वप्रथम निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र ई पी जेड कहाँ स्थापित किया गया? टोक्यो, ढाका, कांडला और चेन्नई। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी कांडला में। नाइन्टी सिक्स क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? लखनऊ, भोपाल, नागपुर या फिर दिल्ली। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नागपुर में। नाइन्टी सेवेंथ क्वेश्चन में कथन और कारण दिए गए हैं और इनके अनुसार इन ऑप्शन का चयन करना है। कथन दिया गया मानव गर्म एवं आर्द्र जलवायु में सहज महसूस करता है। इसका कारण दिया गया है क्योंकि आर्द्र जलवायु में पसीना तेजी से वाष्पित होता है। अब बताना है इनमें से कौन सा ऑप्शन आपको सही दिया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कथन और कारण दोनों ही असत्य दिए गए हैं क्योंकि मानव गर्म और आर्द्र जलवायु में बहुत ही असहज महसूस करता है और आर्द्र जलवायु में जब ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी तो पसीना वाष्पित नहीं होता। तो option D is right. Ninety eighth question है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक स्रोत नहीं है? मृदा, जल, वायु और बिजली। ये तो बहुत अच्छे से आप पहचान जाएंगे। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, बिजली नहीं है।
नाइन्टी नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश है जो सार्क का सदस्य नहीं है? ए है म्यांमार, बी है नेपाल, सी है भूटान और डी है मालदीव। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसमें म्यांमार नहीं है। आज का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से जीव समूह की सर्वाधिक जैव विविधता होती है? ए है मत्स्य की, बी है उभयचर की, सी है स्तनधारी और ऑप्शन डी दिया गया है कवक। इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कवक।
तो आज हम लोगों ने GEOGRAPHY के अगले सेट में 25 क्वेश्चन और सॉल्व किए हैं। आई होप आपको समझ में आए होंगे। किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों को शेयर करते रहिए। ऐसे ही और क्वेश्चन के साथ मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।